तुबरक्लोसिस या टीबी किसी को भी हो सकता है मैं भी इसका शिकार हुई थी पर मैं इससे बच निकली मैं ऐसा इसलिए कर सकी क्योंकि मैंने अपना इलाज अधूरा नहीं छोड़ा टीबी से लड़ने के लिए इसका पूरा इलाज करना ज़रूरी है अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो ये बिमारी बहुत ज़ादा नुकसान पहुचा सकती है हो सकता है आप ड्रग रेजिस्टन भी बन जाए जो एक अधिक खतरनाक प्रकार की टीबी है और इसका इलाज भी बहुत मुश्किल है एक टीबी विजेता होने के नाते मुझे पता है कि ये आसान नहीं है इसका इलाज लंबा चलता है और इसके साइड इफेक्स भी बहुत ज़ादा होते है जब मैं ड्रग रेजिस्टन टीबी से जूज रहे थी तब मुझे इसके इलाज से जुड़ी कई चनोतियों का सामना करना पड़ा सामान्य टीबी का इलाज 6 महने और ड्रग रेजिस्टन टीबी का इलाज 24 महने तक चल सकता है पहली चुनौती है इसके इलाज से जुड़ी दवाईयों की संख्या कभी-कभी तो 16 दवाईय लेने पड़ती थी और कभ कौन सी दवाई लेना ये याद रखना बहुत मुश्किल था दूसरी चुनौती है इसके side effects उल्टी होना, सिर्चक्राना, दर्द, कमजोरी और मांसिक स्थिति बिगड़ने जैसे side effects से उबरना मुश्किल होता है इसलिए कई लोग इलाज बीच में ही छोड़ देना चाते है मैं भी यही करना चाती थी तो इन चुनौतियों से लड़ने के लिए हम क्या कर सकते है अगर आप सरकार के RNDCP के द्वारा इलाज करा रहे हैं तो उसमें एक ऐसा system है जो आपके इलाज के उपर निगरानी रखता है और यह सुनिश्चित करता है कि आप आपका इलाज पूरा करा है नीजे अस्पतालों में भी ऐसा ही इलाज होता है लेकिन बहाँ कोई निगरानी नहीं रखी चाते किसी भी सिती में इलाज पूरा करना जरूरी है मैं मदद करने के लिए अपने अनुभोवों के आधार पर कुछ सुदाव देना चाहूंगी पहले थोड़ा व्यवस्तित बने जैसे मैंने अपने इलाज के लिए एक चार्ट बनाया था साथी जैसे अपने मुबाइल पर अलाम भी सेट किये जो मुझे समय पर दवा लेने की याद दिलाते थे दूसरी बात ये कि मैं अपने डॉक्टर्स और अपने परिवार से साइड इफेक्स के बारे में बात करती थी जिससे वो मुझे इससे लड़ने में मदद कर सके अपने डॉक्टर्स को बताने के लिए मैं अपने साइड इफेक्स को एक डायरी में भी लिखती थी मेरे परिवार ने भी हर रोज मेरा मनोबल बढ़ाया जिससे मुझे काफी मदद मिली TB को माद देने के लिए ये याद रखना जरूरी है कि आपको बिना किसी चूक अपना इलाज समय पे लेना जरूरी है मैं जानती हूँ ये आसान नहीं होगा लेकिन TB को हराने के लिए कोई दूसरा रास्ता भी नहीं है हमने एक दवा का कैलेंडर तयार किया है और मनोबल बढ़ाने वाले संदेश भी तयार किया है अगर आप इसके बारे में और जानकारी चाहते है तो हमारा एप डाउनलोड करें या हमारे वेबसाइट पर रजिस्टर करें आईए हम सब मिलकर TB से लड़ें